पुस्वागत आपका एक कुरुंटिया पंदरा के अधियर में आज हम 1 से 4 आयतों को देखींग और ये अधियाए बहुती शक्तिशाली अधियाए है क्योंकि ये हमारे विश्वास के बारे में है विश्वास में जो हमारा आश्रवासन उसके बारे में है हम कई बार सोचते हैं कि सू समाचा है क्या क्या है ये सू समाचा जो हमें उधार देने की सामर्त रखता है यह कुछ बहुत ही बारी भरकम होगा पर सू समाचा बहुत ही सरल है तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे निवेदन करूँ कि इसे लाइक और शेयर कर दीजिए क्योंकि आज हम सू समाचार की सरलता को और उसकी सामर्त को समझने वाले हैं तो बिना अधिक भूमी का बांदे मैं एक करूंतियों पंदरा एक से चार आपके लिए पढ़ता हूँ हे भाईयो अब मैं तुम्हें वही सू समाचार बताता हूँ जो पहले सुना चुका हूँ जिसे तुमने अंगिकार भी किया था और जिसमें तुम स्थिर भी हो जो मुझे पहुँची थी कि पवित्र शास्तर के वचन के अनुसार येश्यू मसी हमारे पापों के लिए मर गया और गाला गया और पवित्र शास्तर के अनुसार तीसरे दिन जी भी उठा पॉलस शुरू करता है कि मैं तुमें वही सूर समाचार सुनाता हूँ जो पहले सुना चुका हूँ कोई भी घ्यान की बाते जो हम बोलते हैं उसे धीरे धीरे और बेतर तरह से हम बत्याने लगते हैं पर पॉलुस कहता है कि मैं तुम्हें वही सूसमाचार सुनाता हूँ जो पहले भी सुना चुका हूँ मतलब सूसमाचार वही है उसमें कोई बदलाव नहीं है सूसमाचार जो था वह पहले से वही है और आज भी वही है कोई बेतर सूसमाचार नहीं है और फिर पॉलुस तीन दूसरी आयात में पॉलुस कहता है कि उसी के द्वारा तुमारा उद्धार भी होता है यहाँ है सू समाचार से हमारा फायदा सू समाचा के द्वारा ही हमारा उद्धार होता है पर यह फायदा हम तक पहुँचता कैसे है कब और कैसे सू समचार हमारे लिए अच्छा समचार बन जाता है हमारा उद्धार बन जाता है सबसे पहले पॉलुस कहता है जो मैं सुना चुका हूँ जिसे तुमने अंगिकार भी किया था Common Language अनुवाद में इस प्रकार से है जिसका प्रचार मैंने आपके बीच किया जिसे आपने गरहन किया अंगिकार करने से पहले गरहन करना पड़ता है बहुत से लोग हैं जो सुनते हैं कई बार सुनते हैं उनसे आप पूछो वे कहेंगे हाँ पता है पता है पर वे गरहन नहीं करते क्योंकि वे गरहन नहीं करते उससे उन्हें कोई लाब नहीं होता आप सोचिए मैं एक तोफ़ा आपके लिए खरीता हूँ और उसको बहुत ही सुन्दर से कागज में उसको मैं रैप करता हूँ उसका पैकेज बनाता हूँ मैं और उसके बाद मैं आकर वो आपको देता हूँ क्या मेरे देने भर से यह तोफ़ा आपका हो गया बताईए नहीं जब तक नहीं जब तक आप उसको गरहन नहीं कर लेते आप जानते हो कि यह तोफ़ा आपके लिए है पर जब तक आप उसे ग्रहन नहीं करते वे आपका नहीं है आपका उसे कुछ भी लाब नहीं सू समाचार एक तोफ़ा है उपहार है जो जानना नहीं ग्रहन करना होता है तब ही आप अंगिकार भी कर सकते हो यह अब आपका है फिर पॉलुस कहता है पहली आयात में कि जिसमें तुम स्थिर रहते हो, सू समाचार जिसमें तुम स्थिर रहते हो, या द्रिर रहते हो, हिलते नहीं हो, बटकते नहीं हो, अब देखिए कुरंतियों की कलीसिया में बहुत सारी समस्याय थी, उनकी चर्चा हमने की पर शुरू से अन तक पॉलुस एक बात के उनसे उनकी प्रशंसा करता है कि वे लोग सू समाचार में स्थिर हैं इसके विपरित अगर आपने गलीतियों का पत्र पड़ा होगा मैंने बक्ती बचन पर उसका अधियन किया है आप सुन सकते हैं गलातियों के लिए वह कहता है कि वे लोग कि इसी अनिया ही सू समाचार की और जुक रहे हैं वह जो सू समाचार है ही नहीं कुरूंति कलीसिया इतनी समस्या के बावजूद भी अनुगरह में बनी हुई थी जबकि गलातियों के लिए पॉलुस ने कहा था कि तुम अनुगरह से गिर चुके हो क्यूं क्योंकि वे लोग व्यवस्था के साथ पुराने नियम की मूसा की व्यवस्था को भी जोड रहे थे सू समाचार के साथ सू समाचार सरल है सिंपल है पर इतना सरल है कि कई बार हमारे जटिल दिमाग इसे समझ नहीं पाता हम सोचते हैं अरे उधार का इतना आसानी से हो सकता है केवल विश्व करने से कैसे हमें उद्धार मिल सकता है इतनी आसानी से हमें भी कुछ करना होगा ना धर्म तो बताता है कि अगर प्रमेश्वर प्रसंद करना है तो यह करो यह करो वह मत करो तो पस्या करनी पड़ती है बहुत मेनत करनी पड़ती है पवित्र जीवन जीना होता है बहुत मेनत से खुद की तेश्टा से तब जाकर उद्धार और मुक्ती मिलती है परमिश्वर शायद से आप से प्रसंद हो जाएगा परन्तु यह सूर्ष समाचार नहीं है यह धर्म है इतनी आसानी से कैसे इसलिए लोग सूर्ष समाचार के साथ अन्य चीजों के भी जोड़ लेते हैं और उसे सूर्ष समाचार अशुद हो जाता है और सूर्ष समाचार रहता ही नहीं है सू समाचा पर विश्वास करने का अर्थ है येश्यू मसी के क्रूस पर कि एक काम के द्वारा परमिश्वर पर उधार के लिए निर्बर रहना और स्थिर रहने का अर्थ है येश्यू के क्रूस के द्वारा ही परमिश्वर में निर्बर रहते हुए जीवन जीना उसे कुरूज को देखते हुए जीवन जीना, सेवा करना, उस पर निर्बर रहने जीवन में बुराई और पापों खतम करने के लिए, समस्याओं का सामना करने के लिए उस पर निर्बर रहना, आप उसी पर निर्बर रहते हैं प्रतार्णाओं के बीच में भी, आप अपने क गर आप कुछ भी जोडते हो तो वे सूसमाचार नहीं रहे जाता उसमें उध्धार करने की टाकत खतम हो जाती है देखिए लोग बहुत कुछ पर विश्वास करते हैं और बहुत ही शिदत के साथ उस पर विश्वास करते हैं पर किसी का विश्वास उसे मुक्ति नहीं दिला सकता, उद्धार केवर सूसमाचार पर विश्वास से होता है, सिर्फ सूसमाचार से, दूसरी आयत में पॉलिस कहता है, कि उसी के द्वारा तुम्हारा उद्धार भी हुआ है, यदि उस सूसमाचार को जो मैंने तुम्हें मनल लखते हो नहीं तो तुम्हारा विश्वास करना व्यर्थ हुआ अगर इस सरल सीधा सूसमाचार है उसके साथ छेड़ खानी करते हैं अगर उसके साथ हम कुछ जोड देते हैं तो हमारा विश्वास व्यर्थ है फिर वह किसी काम का नहीं रहता क्योंकि फिर हम केवल पर मिश्व के काम पर निर्भर रहकर नहीं हम दूसरी बातों पर भी निर्भर करना शुरू कर देते हैं जैसे कि हमारा करम अच्छे काम नियमों का पालन करना पॉजिटिव थिंकिंग बहुत साई चीजें हो सकती हैं केवल सरन सू समाचार को या आविश्कार नहीं है सू समाचार किसी अन्य प्यरितिया येश्व के चेले का भी आविश्कार नहीं है येश्व के चेले को भी इसे विश्वास के द्वारा ग्रहन करना पड़ा था सू समाचार के आविश्कारक स्वयम परमिश्वर है सू समाचार शुरू से ही परमिश् पवित्र शास्त्र के अनुसार तीसरे दिन जी उठा। यहां है सूसमाचार जिसके द्वारा आप परमिश्व के राज्य में आप दाखिल हो पाते हो। येश्व हमारे पापो के लिए मर गया, गाड़ा गया और तीसरे दिन जी उठा। बस इतना सा। विश्वास करा ग्रह में लिखी जा रहे थी। उसके पास नया नियम नहीं था। तो जब पॉलो इस पवित्र शास्त्र कहता है उसका तात्पर ये केवल पुराने नियम है। क्या पुराने नियम में भी येश्व कुरूज पर क्या मर जाना, गाड़े जाना और वापिस जी उठना लिखा हाँ बिलकुल, कई सारी भविश्यवानी हैं इसे लेकर, तीन आयाते ही मैं आपको बताता हूँ, ये शाहाब भविश्यवक्ता की किताब में क्रेपण अध्याय के आट आयात, अत्यचार करके और दोश लगाकर वे उसे ले गए, उस समय के लोगों में से किस ने इस पर ध हला गिया, क्यों मेरे ही लोगों के अपराध के कारण उसे मार पड़, मेरे और मेरे अपराध के लिए जो धंड हमें मिルना चाहिए था वे उसको दे दिया और फिर, नौ आयात में इसी अध्याय के, इसके कबर भी दुष्यों के संग ठहराई गई, और मिठ्यों के समय वह धनवानों का संगी हुआ, यद्यपी उसने किसी प्रकार का उपद्रव न किया था और उसके मुह से कभी छल की बात नहीं निकली थी येश्यु की मृत्यों दो अपराधियों के साथ हुई पर उसे एक धनवान की कब्र में गारा गया यह तो हो गया उसकी मौत और दफनाएं जाने की बात वापिस जी उठने की सुनिये भजन संगीदा सोला नौ से दस में का लिखा है इस कारण मेरा रिद्य आनन्दित और मेरी आत्मा मगन हुई मेरा शरीर भी चैन से रहेगा क्योंकि तू मेरे प्रान को अधलोक में न छोड़ेगा ऐसी कई सारी आयात है करीम तीन सो के उपर जो प्राण नियम में दी हुई है जो येश्यो में पूरी होती है सबसे पहरी भविष्यवाने हमें उत्पत्ती तीन में मिलती है मतलब सू समाचार शुरू से ही परमेश्व की योजना थी येश्यो का आना उसी क्रूस पर मृत्यू गाड़े जाना और वापिस जी उठना सब उसी योजना के अनुसार हुआ इस सरल से सू समाचार में दुनिया के सबसे सुन्दर शब्द है और वो है येश्यो मसी हमारे पापो के लिए मर गया वो जी उठा इसके बारे में हमका अगले दिन बात करेंगे पर येश्यो मसी हमारे पापो के लिए मर गया कई लोग मरते हैं पर किसी की मौत का हमारे ओपर कोई दूर गामी प्रभाद नहीं पड़ता, कोई निकट का व्यक्ति अगर मट जाता तो कुछ समय तो दुख हमें जरूर होता है पर उसके बाद जिन्दकी वैसे की वैसी, पर येश्यू मसी की मौत उसका हमारे लिए गहरा और दूर गामी अर जो किसी को नजर से, किसी की नजर में नहीं गुजरा, पर वह हुआ, परमिश्यू ने हमारे पाप, जो हमें उससे अलग करते हैं, येश्यू पर डाल दिया, और सिर्फ हमारा पाप ही येश्यू पर नहीं डाला, परमिश्यू क्रोध येश्यू पर उत्रा, और इस कारण पिता परमिश्वर ने अपने पुत्र से अपना मुह फेड लिया। येश्यू ने प्रातना की थी कि हेर पिता यदि दू चाहे तो इस कट्योरे को मेरे पास से हटा ले। इसलिए नहीं कि वैसारी दिख वेड़ना और मांसी कष्ट से डढ रहा था। पर इसलिए कि उसे एक शरण जब परमिश्वर ने सारे जगत के पाप उस पर डाल दिये। और अपना सारा क्रोध उसपर खाली कर दिया। उस समय इतिहास में पहली बार और आकरी बार पिता परमिश्वर ने अपना मुूँ पुत्र परमिश्वर से मूड लिया। और येश्यू ने उसे उस ख्षंच लाकर कहा कि ए परमिश्वर, मेरे परमिश्वर, तुने अपना मुझे क्यों छोड़ दिया, क्या येश्यू मसी के लिए सबसे कष्टकारी क्या था, कि वो था पिता से अलगाव, पिता से अलगाव, वो थी उसके आत्मिक मृत्यू, ताक इसलिए ये शब्द की येश्यू क्रूस पर हमारे लिए मर गया, इतने सुन्दर हैं, उसे परमिश्वर क्रोध सहे लिया, तक हमें सहना ना पड़े, जैसा कि ये शाया त्रिपण 4-5 में लिखा है, निश्य ही उसने हमारे रुगों को सहे लिया, और हमारे ही दुखों को तो भी हमने उसे परमिश्वर का मारा कोटा और दूर्दशा में पड़ा हुआ समझा, परंतु वे हमारे ही अप्रादों कारण घायल किया गया, वे हमारे अधर्मों के कारण कुछला गया, हमारी ही शांती के लिए उस पर तारना पड़ी, कि उसके खोड़े खाने से हम लो चंगे हो गया